हेलो फ्रेंट्स बेलकम बैकिन एस एस डिफेंस अकेडमी तो आज है हमारा वीकेंड संडे आपको याद दिलाने के लिए ठीक है जिससे की आप फोकस कर पाएं अपने आपको बार बार रिमाइंड कराती रहें कि आज ही का दिन मिलता है मुझे जितना जादा कवर हो सकता है आज मैं करूंगा अपनी तयारी पर फोकस रखूंगा और यहां पर आज हम डिसकस करने वाले हैं क्लासिकल डान्स ऑफ इंडिया आर्ट एंड कल्चर से आपके कोर्शन आते हैं जिसमें ये कोर्शन जरूर देखने को मिलेगा ठीक है तो इससे रिलेटेड जितने कोर्शन तो जो क्लासिकल डान्स होता है ये कल्चलर हैरिटेज से कनेक्टेड होता है और इसका जो कोर्शन बन सकता कि दी फाउंडर ओप क्लासिकल डान्स इंडी ग्रेट सेंट शिरीमंत संक्रादेव तो ये थे इसके फाउंडर तो एज फाउंडर आप इनको याद रखेंगे ठ ठीक है next हमारे total कितने 8 classical dance है ठीक है और ministry of culture of India has added चहु to the list of 8 classical dance of India तो ये most important question है कि आपका जो एक्जाम है उसमें आप questions देखेंगे तो current affairs related वहाँ पर questions आएंगे इस sports की questions है वह भी current affairs से related है हाली में जो कटना हुई है मतलब जो चीज current में चल रही है जिसकी हबा बनी हुई है समझ लीजिए वो आपको ACC exam में पूछा जाता है तो यहाँ पर list of classical dance of India तो सबसे पहले ये 8 dance आपको पूरे पूरे याद होने चाहिए by heart ठीक है भरत नट्यम तमिल नाडू में ठीक है कतक का लिकां का है केल्ला का है कतक है उत्तर प्रदेश का कुचिपुडी आन प्रदेश का मोहिनी नट्टम केल्ला का मनीपुडी मनीप आपको याद रखना है state wise अब बात करते हैं भरत नट्यम की जो की oldest classical dance of India है और ये अदिकतर famous classical dance कहां पर है southern state of Tamil Nadu में और इससे related जो question आई हुए है कि भरत नट्यम इता classical dance of which state ये तमिल नाडू who is the oldest style of Indian classical dance तो उसमें आपका अंसर रहेगा क्या भरत नट्यम which classical dance is considered to the mother of other classical dance of India इस नाम से भी आपको question बन सकता है तो इसका अंसर भी किराएगा भरत नट्यम which classical dance originated in Hindu temple in Tanjo district of Tamil Nadu was developed by Dewar Dasis तो ये इसका अंसर भी किराएगा भरत नट्यम which classical dance is a solo dance melody performed by boomman तो ये है वरत नट्यम next same इसी तरह से आपके question बनेगे सदिर इस इस इंसे नेम और बिच डांस इस टाइड तो आपको इनके नेम भी आद होने चाहिए जो में भरत नत्यम आर्टिस्ट हैं और फीमेल भरत नत्यम आर्टिस्ट हैं इनका एक बार screen shot ले लीजिए ठीक है इस से question आपको पूछ सकता है कि रेवंत सारा भाई हैं किस डांस रिलेटेड हैं सीवी चंदर सेकर उदैसंकर तो आपको सबके एक एक बार गोतर होना है सबके नामे आद होना चाहिए next कतक कली is a major classical dance of India and it's belong to South Indian state केला तीसे कतक कली का मतलब क्या होता है डांस ड्रामा कतक कली दो सब्द से मिलके मना है स्टोरी कली मेंस हो था पर्फॉर्म आर्ट और इससे जो रिलेटेड आपके कोश्टन सा सकते हैं कि विच क्लासिकल डांस रिलेटेड तो केला तो यह कतक कली विच क्लासिकल डांस वाज रिवाइब वाईर रविद ना टेगर और अंड मेड इट पॉपुलर इन बेंगोल अपार्ट फ्रॉम किला तो वो कौन सा था कतक कली कतक कली डांस यूजिली डिस्पिक दी त्योरी ओप महावारता रामायना एंड पुरांस यह इसके इंपोर्टेंट आर्टेस्ट हैं ठीक है कतक कली से रिलेटेड तो इन से एक वार स्क्रीन सोड़ लेके गुदर हो जाई बांकी के डांस आप भी हम डिसकस करेंगे उससे पहले आपका जो फर्स्ट अक्टूबर है मतलब आज से निव वेचे स्टार्ट होने जा रहा है एसी सी का जिसमें आपको मिलेंगे फुल लाइब क्लासेज पीडियाव नोर्स अपडेटेट यहां पे कंटेंट रहेगा ल आपकी जो रिकॉर्टेट लेक्चर से रहेंगे वो आप एप्लिकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं यदि आपके पास नेट नहीं है तो उसके थुरू आप तेयरी कर सकते हैं तो फुल पैकेज आपको मिल रहा है मिनिमम प्राइस में बो भी एक्ट्रा ओप के साथ में तो आ आज कल जो आप देख रहे हैं कट आफ बढ़ता जा रहा है ठीक है तो आपको फोकस करना है सांते सांच जो एसी सी की बुकलेट्स यह भी आप ओडर कर सकते हैं जिसमें आपको ब्लूप्रेंट वाज टॉपिक मिलेंगे इस सब्जेक्ट के MCQ मिल जाएंगे 1000 प्लस आपको कर सकते हैं कथक इस से जो कोशन साही हुए थे कि क्लासिकल डांस कथक ओरिजनेट इन विच इंडियन स्टेट तो यह उत्तर प्रदेश इन दी एरा ओप मुस्रिम लूरल विच दान्स वाज वाज वेरी फेमस एंड वाज और दान्स तो यह था कथक जैपूर घराना लखन जो इसके फेमस आर्टिस्ट है इनको भी आपकी आद रखना है मांकि सबसे एक वार सारे नाम याद कर लीजे कुचिपूरी यह फेमस क्लासिकल डांस है जो कि साउथ इंडिया को ब्लों करता है कौन से स्टेट को आंधर प्रदेश को क्रेड़ और प्रदेश को क्रेड़ इन विश डांसर डांस विट इस स्टेंडिंग ओना व्रास प्लेट कुचिपूरी के आटिक लक्षमी नारायन साष्ट्री जो की मोस्ट इंपोडेंड इनको नाम याद रखना है बांकि एक वार सबसे पढ़ लीजे मोहिनी नत्या में यह रिलेटेट है कहां से केल लास है word Mohini Natyam is derived from Mohini according to Indian mythology Mohini is a famous Avatar of Hindu deity Lord Vishnu इसे related questions की Mohini Natyam ऐ किस state से बिलों करता है Mohini Natyam related with which Hindu God so that is हो गयाँ भिश्णु एंदी टारी आजहां टो इस रादी अक दान खो पाह मा territ ौटlex अज्डर मों अधान ज्डर्णा Whooa ऊये इडादेगा next odyssey is a famous classical dance of eastern state odysha odyssey dance originated from the dance of dev dasi who danced to hindu temple in odysha and jo manipuri dance he famous kaha ka dance manipurka and performing classical dance lai harova festival this festival par यह perform किया जाता है next sasthi dance यह asam से belong करता है founder of this dance is great saint shiriman sankar dev which classical dance style was introduced 15th century as a powerful medium of promotion of western faith by great man sankar dev तो इसके जो artist है इनका भी आप screenshot ले लीजी एक बार साथी में हम next discuss करेंगे इसके most important questions जो आपके बनते हैं who was the first woman classical dancer of independent India to be nominated as a राजसभा member यह आप लोगों के लिए question है ठीक है जिसको आपको comment box में answer करना है यादी नहीं पता है तो next video में आपको पताऊंगा सारा discuss करेंगे जितने भी important question बनते हैं और एक बार फिर विरीप कर देता हूं about ACC 130 course जो की आपको maximum up के साथ में मिल रहा है और October है November, December, January आपके पास चार महीने बची हुए और पता नहीं चलेगा time कब निकल जाएगा तो तैयारी के लिए इसलिए आप लोगों के लिए कुछ नहीं है केबल आपको एन्रोल करना है बांकि जिम्मेदारी हमारी है कि आपकी रैंकिंग टॉप 500 में कैसे लानी है क्योंकि यहां पर जो टीचर्स हैं वो लास्ट फाइव यर्स से आपको ACC के लिए train कर रहे हैं आपकी जो पूरा content है वो to the point है only for ACC है तो यहां पर कोई चांस नहीं रहता कि कोई भी student बीक रह जाए छूट जाए ठीक है जैसे कि तो 129 के जो candidates थे तो जोनों पहले enroll कर लिया था उन लोगों की ranking काफी अच्छी रही थी ठीक है तो उसका benefits आपको यहां मिलने वाला है और साथी live classes रहेंगी recorded lectures रहेंगी PDF notes रहेंगे mock test रहेगा सब कुछ मिल जाएगा कुछ भी यहां पर कमी नहीं रहेगी आपके slayvers को complete कर प्रेक्टिस करने के लिए तो अभी क्या भी जोन कर लिए जैसे की offer end होने से पहले आपको benefits मिल जाएं साती booklets हैं जिसमें आपको MCQ one-liners हैं सारे PYQs हैं तो यह भी आपको आपके address पर send कर दी जाएगी within five days तो इनको भी आप order करना है तो इस number पर आप message कर सकते हैं या फिर आप direct application पर जाएंगे तो बहां पर आपको show होगा ACC 130 course and ACC new edition booklets तो बहां से भी click करके आप इसे purchase कर सकते हैं subscription ले सकते हैं thank you wish you very all the best for your exam